बाप और बेटी की रिलेशन्शिप यह बहुत ही अजीब सी थी गर में जो भी हो रहा था इस सबसे ब्रदर बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो जाता है पैरलल में उसका भी अपनी नेवर के साथ अफेर चल रहा है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको इसी थीम पर बेस्ट बैक रोड्स यह 2018 के एक हॉलिवड मुवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ इस मुवी में आने वाले ट्विस्ट आपको दंग करकर रहेंगे हैं तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चल लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किसी तरीके एक्स्प्रेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में क्यारक्टर हारली को पुली स्टेशन में देखते हैं पुलीस उसे पुछते हैं तुम्हारे पास राइफल थी तुम उसे दूर से मार सकते थे तो पास जाकर तुमने क्यों मारा अगर तुम जाते तो इस सारी सिचेशन को as a accident भी दिखा सकते थे अब इसके बाद फ्लैश बैग में जो भी हुआ था इस सारी चीज़ों के बार में हमें पता चलेगा फ्लैश बैग में हम देखते हैं कि हारली अपनी तीन सिस्टर के साथ अकेला रहता था उसकी मदर ने उसके फादर का मर्डर कर दिया था और इस इलजाम में वो सजा काट रही थी हारली की तीन सिस्टर में से सबसे बड़ी सिस्टर थी जिसका नाम था एमबर एक छोटी सी सिस्टर जिसका नाम था जोडी और एक मिडल सिस्टर जिसका नाम था मिस्टी है था, Ember का इस तरीके से डेट पर जाना यह उसे अच्छा नहीं लगता क्योंकि Ember seriously date नहीं करती जो भी उसके partners होते हैं उनके साथ वो कभी भी serious नहीं होती Harley Ember को confront करने के लिए गया, Ember उसे कहती है मेरे एक life है, तुम्हें सिर्फ काम करना पड़ता है इस वज़े से तुम जेलस हो तुम्हें कोई भी लड़की भी नहीं मिलती Harley को इस बात से बहुत बुरा लगता है वो बेचारा बहुत मेहनत करता था वो अपनी sisters का अच्छे से खैल रखता था वो कितना भी ठका हुआ हो फिर भी जोडी से बहुत अच्छी तरीके से बात करता है रात में हम Harley को एक सूपर शॉप में काम करता देखते है वो आपर उसने अपने एक neighbor को नोटिस किया जिसका नाम था कैली कैली की डॉटर और जोडी ये दोनों अच्छी फ्रेंड्स थी इसी वज़े से Harley कैली को जानता था Harley कैली को देख रहा था तो कैली ने भी बात नोटिस की उसके पास आकर उसे बात करती है कैली कहती कि मेरी डॉटर को जोडी की याद आ रही थी एक रात उसे डिनर के लिए हमारे यहाँ रुकना चाहिए Harley भी इस बात के लिए मान जाता है रात में वो सोया हुआ था तब उसे Amber और उसके बॉइफ्रेंड की आवाज याने लगके Harley देखता है तो वो इंटिमेट हो रहे थे उसने गन निकाली और बाहर जाकर वो हवा में शूट करता है यह देखकर Amber के साथ जो लड़का था वो डर गया और वहाँ से भाग जाता है Amber जो स्काउच पर थी उसे Harley ने निकाल कर डिरेक्ली जला दिया Amber इस बात से बहुत ज़्यादा गुसा हो गई थी अर्ली दिन हम देखते है हारली जोडी के साथ अपनी मदर को देखने के लिए जा रहा था मदर को सजा होने के पाथ यह फर्स टाइम उसे मिलने के लिए जा रहे है जोडी बहुत ही छोटी है पर फिर भी Amber जीस तरीके से अपनी लाइफ जीती है इसे देखकर वो वरी कर दिया हारली ने कहा कि उसे कुछ भी नहीं होगा घर की सारी जिमेदारिया हारली के उपर आने के बाद इस बोज में वो दब चुका था उसे घर की नॉर्मल चीज़े भी पता नहीं थी वो अपनी मदर से बुचता है कि लाइट बल्ब कहा है जोडी अपनी मदर को उसके ड्रॉइंग्स विगरा दिखा रही थी और मदर ने हारली से बात की कहा कि तुम बहुत ही अजीब लग रहे हो हारली ने कहा कि तुमें यहां रहना अच्छा लग रहा है तुम जान बुच कर यहां आई हो वो बहुत जादा डिस्टब हो गया और वही पर कोलाप्स हो जाता है इस इंसिलन की वज़े से अब वो अपनी मदर से नहीं मिल पाएगा कोड ने उसे मैंटेटरी थेरेपी में बहजा था जहाब उसे साइकोलाजिस से बात करनी पड़ती है हारली अपनी प्रावलम्स पताता है तो साइकोलाजिस ने का इस जोड़ी का खैल रखने के लिए तुम अपने रिलेड्यूस को पूछ सकते हो हारली ने का यह फादर के हाँ के कोई भी रिलेड्यूस हमसे संबन नहीं रखते है और फादर के हाँ के अंकल माइक यह उनसे मिलने के लिए कभी-कभी आया करते है पर उसे पता नहीं कि क्या उन्हें हेल्प कर भी सकते है तेरेबिस ने पूछा कि तुम अपनी सिस्टर्स के लिए इतने वरीड क्यों होते हो हार्ली कहता है कि वो प्रेगनेंट हो सकती है और यह बहुत ही बुरा होगा तेरेबिस ने पूछा कि अगर तुमने किसी लड़की को प्रेगनेंट किया तो तुम क्या करोगे हार्ली कहता है, as a responsibility में उसे शादी करूंगा अगर उसे प्यार भी नहीं करता फिर भी पूरी लाइफ तक उसके साथ रहने के लिए रेडी था पर उसका मानना था अगर वो किसी लड़की के साथ होगा तो उससे हमेशा बहुत प्यार करेगा इसके बाद नेकसिन में हम देखते हैं कैली के डॉटर के साथ खेलने के लिए जोडी आई हुई थी किया यह दोनों बाते करने लग गए थे तो कैली हरली की इंड्रेस्ट के बारे में जान ले दिया कैली को आर्ड में इंड्रेस्ट था और हरली को भी कुछ पेंडिंस के बारे में पता था पुगहता है कि एक painting मुझे क्या feel कराती है यह बहुत ही important है इस बात से कैली ने agree किया इन दोनों के paintings को लेकर choice बहुत ही same थे रात में घर पर आने के बाद Ember Harley से बात करती है उसे अपनी car drive करने के लिए license की जरूरत थी पर इसके लिए thousand dollars लगने वाले थे Harley इसके लिए मना करता है क्योंकि उसके पास इतने पैसे नहीं है Ember बोचती कि दुमारे पास पैसे क्यों नहीं होते है डाड तो सब को सही से कर लेते थे Harley कहता है को construction में थे मुझे वहाँ पर job नहीं मिलता slowly slowly उस सब कुछ try कर रहा है Ember सब चीजों पर गुसाओकर वहाँ से चली जाती है एक दिन कैली ने Harley को recipes और painting की book gift की जो Harley को बहुत अच्छी लगती है एक दिन काम करते हैं कैली फिर से उससे मिले पुछती है तो इंप paintings के बारे में क्या लगा था Harley कहता है कि Adam और Eve की वो painting बहुत ही accurate थी Adam jungle में सारी चीज़े figure out करने का try कर रहा था और Eve जो है उसमें adjust करने का try कर रही थी ये Harley का observation कैली को अच्छा लगता है Nixon में हम देखते है Harley के uncle Mike उसे मिलने के लिए आये हुए थे वो ने घर में थोड़ी थोड़ी help करते रहते है उनका बेटा प यूनिरसिटी में जिस पर वो बहुत ही proud थे उसके सारे फोटो उसने Harley और Ember को दिखा है ये दोनों उस पर जलते थे तो उसका मजा को ड़ाते है ये बात अंकल माईक को अच्छे नहीं लगती और वहाँ से हो चले गए आज इविनिंग में Harley बहुत ही सुकुन से है अपने यार्ड में सो गया था जब उसकी नीन खुली तो बहुत ही जादा डिस्टब हो जाता है फिर इस उसे पैनिक अटेक आने लग गया था वो भागते वागते कैली की घर तक पहुँझ गया कैली बाहर आई और उसे शान्त करने की कोशिश करती है वो भागते वागते जंगल तक पहुँझ गया था कैली उसके पीछे बीचे गई तो डार्ली उसके साथ वो इंटिमेट हो जाता है कैली भी उसे कमफर्ट करना चाती थी तो कुछ भी बात बोलती नहीं सुबा होने पर कैली उसके साथ नहीं थी वो जब घर पर आया तो मिस्टी एक गन से शिकार कर रही थी ये देखकर उस पर बहुत गुस्सा हो जाता है कहता है कि तुम्हारी उमर नहीं है मिस्टी को ऐसा नहीं लगता मिस्टी अपने आप को अभी से बहुत बड़ा मानती है गर के बाहर हार्ली ने जोडी को देखा उसके हाथ में खुन सी लदपद एक टीशर्ट था इतनी चोटी लड़की को हार्ली इसके बारे में जादा क्वेशन नहीं पूछ सकता था आज रात हार्ली के स्टोर पर कैली फिर से अपने बच्चों को लेकर शॉपिंग करने के लिए आई वो दिन बार काम करकर बहुत ठक जाती थी और शॉपिंग करने उसे अच्छा लगता था कल राज जो भी हुआ इसके बारे में बात करते है कैली को समझ मिने आ रहा था कि जो भी हुआ ये सही हुआ या गलत वो हार्ली से कहती कि मेरे दू कीर से मेरा हस्बंड है हार्ली गयता है मैं हमेशा तुम्हारे बारे में सोचता रहता हूँ उसे उसके साथ अच्छा लगता है ये सब सुनकर कैली ने अगली दिन अपने घर पर उसे इन्वाइट कर लिया वैसे भी उसका हस्बंड कुछ दिनों के लिए आउट आफ टाउन था रात में दोनों मिले और कैली ने हार्ली से पूछा कल तुम डिस्टब थे क्या तुम्हारा प्रॉलम सौल हुआ हार्ली इसके बारे में बात नहीं करना चाहता था और इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो गए हार्ली को कैली के साथ होना बहुत ही अच्छा लगता है सुबा जब वो घर पर आता है तो एमबर उस पर बहुत ज़ादा गुस्सा थी कह दिया है कि उम रात बर कहा थे घर पर कुछ प्रॉलम हुआ है उनकी सिस्टर मिस्टे के पास एमबर को थाउजन डॉलर्स मिले थे हार्ली नो उसे गनफरेंड किया तो मिस्टे कहती है ये पैसे मदर किया वो हम सब को लेकर यहां से भाग जाने वाली थी ये पैसे हार्ली ने उसे ले लिया एमबर खुछ थी कि अब वो लाइसन्स ले सकीगी पर हार्ली उसे मना कर देता है उसने कहा कि हमें घर के डैक्से बरने बढ़ेंगे और ये पैसे वो नहीं दे सकता एमबर इस बात से और भी जादा अपसेट होगी आज आफ्टरनून में ही हार्ली डारेक्ली कैली से मिलने के लिए बहुच जाता है कैली उसे कहती है कि इस तरीके से तुम कभी भी मुझे मिलने के लिए नहीं आ सकते है मेरा हजबन घर पर हो सकता है हार्ली दो जॉब्स करता है तो दिन बर उसे भी टाइम नहीं मिल पाता है इन दोनों ने मिलकर decide किया कि rail roads की हाँ पर दोनों मिलेंगे इसके बाद ये दोनों week में एक दिन time fix करकर मिलने लग गए थे एक राज जब ये दोनों साथ थे तो इने लगता है शायद इन पर कोई नजर रख रहा है हारली ने जाकर check किया तो कोई भी नहीं था नेक्सिन में हारली को फिर से अपनी थेराबिस से बात करता देखते है हारली ने कहा क्या बच्चों को मारना ठीक होता है हारली को उसके फादर मारते थे तो ये बात उसे नौर्मल लगती थी तेरवीस्ट ने पूछा कि तुम्हारे फादर ने कभी भी तुम्हारे सिस्टर को अप्यूस किया था तेरवीस्ट ये मिस्टी के साथ भी सेशन हुए था और उससे उसने बात पहचान ली थी हार्ली कोई बात पूरी तरीक से जोट लगती है जब वो घर पर आया तो Ember अपने बॉइफरेंड के साथ घर छोड़ कर जा रही थी जोड़ी Ember को जादा देखकर रोने लग जाती है हारली ने Ember को रोखने की कुशिश की पर अपने ड्राइवर लाइसंस को लेकर बहुत गुस्सा थी तो अपने बॉइफरेंड के साथ चली जाती है जोड़ी ने हारली से का तुम्हें Ember को जानने नहीं देना चाहिए था हारली कहता है मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ कि Ember फिर से वापस आ जाएगी उसका बॉइफरेंड उसे छोड़ देगा और वो फिर से घरी आने वाली है हारली अकेले में जोड़ी से बुछता है जाने से पहले Ember क्या बात कर रही थी जोड़ी ने कहा कि Ember और Misty दोनों बात कर रही थी उनके बीच में कुछ सिक्रेट था तो उन्होंने मुझे सुनने नहीं दिया जोड़ी कहती है सिक्रेट को सेफ रगने के लिए मुझे से अच्छी Misty है हारली उसे बुछता है कि उस दिन खून का शर्ट तुमें मिला था क्या वो Misty का था जोड़ी ने कहा कि हाँ हारली ने बुछा कि वो Blood किसका था जोड़ी कहती कि वो Daddy का था हारली को लगा था कि उसकी मदर ने जब उसके फादर को मारा तब Misty मौल पर थी इसके बारे में जब वो जोड़ी से पूछता है तो जोड़ी ने कहा कि Misty घर पर थी फादर को मारने के बाद मदर ने Misty को मौल पर छोड़ दिया था मदर फिर जंगल में चलीगी वहाँ पर कुछ खोदने लगगी मुझे लगा था कि उस गड़े में उसके फादर को डाल देगी पर उसने Misty का टीशर उस गड़े में डाल दिया कि तुमने मदर को फादर को मारते हो देखा था जोड़ी कहती कि मैं बहुत ही डर शुकी थी तो अपने रूम में थी हारली अब समझ जाता है कि अक्चौल में उसके फादर को Misty ने मारा था मदर ने सारी चीज़ों का ब्लेम ले लिया नेकसिन में हम देखते है हारली ने अपने लौयर से बात करकर अपनी मदर से मिलकर मिटिंग अरेंज किये हारली अपनी मदर से पुछता है क्या तुम हम सबसे भाग रही थी क्या इसी वज़े से तुमने सब कुछ ब्लेम लिया मुझे पता है कि ये सब Misty ने किया है Misty एक माइनर है अगर तुम पुलिस को सब कुछ सच सच बता देती तुम से भी प्रॉलम ने आता और तुम भी बाहर होती मदर ने कहा कि इतना सब को सिंपल नहीं था एक्चॉल में Misty मदर को मारना चाती थी और उसके फादर उसके सामने आ गए हारले ने पूछा कि ऐसा क्यों मदर कहती है क्योंकि वो मुझसे जेलस थी अब हमें पता चलता है कि तेरेपी जिस अब्यूस के बार में बात कर रही थी यह एक्चॉल में हुआ था इन रियालिटी इनके फादर मिस्ट्री को अब्यूस करते थे इस अब्यूस के खिलाफ कभी भी मदर कुछ भी बोलती नहीं थी तो इस वज़े से मिस्ट्री बहुत गुस्सा हो गई थी इसी वज़े से उस दिन मदर को मारने वाली थी फादर सामने आ गए और उनकी डेथ हो गी सब बात पता चलने के बाद हारली जब घर पर आया तो एमबर अल्रेडी घर पर आ चुकी थी उसके बॉइफ्रेंड से उसका जगड़ा हुआ था उसनों से मारा भी था आज हारली डिस्टब था तो रात में आचानक से कैली के घर पर पहुच जाता है कैली का हस्बन घर पर था तो हारली पर वो गुस्सा हो जाती है कहती है कि तुम्हारे लिए में सब कुछ बरबाद नहीं करने वाली उसके फैमिली को छोड़ नहीं सकती हारली कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ पर अगर इन्हें अपने रिलेशन्शिप को कंटिनूर रखना है तो जैसा चल रहा है वैसे ही चलने देना चाहिए हारली ने ये बात मान ली कुछ दिनों बात हारली से मिलने के लिए एमबर आए वो गहती है मैं फिर से मेरे बाइफ्रेंड के साथ जा रही हूँ हारली गया था है कि वो तुमारे लिए सही नहीं है क्या तुम्हें इस तरह के से मार खाना अच्छा लगता है एमबर शाहती थी कि हारली उसे रोक ले उसे घर में विलकम करे हारली भी उसे रुकने के लिए कह देता है तो एमबर को भी बहुत अच्छा लगा रात में साथ में घर पर आए हारली बहुत ही ड्रंक हो गया था वो सुबा देखता है तो एमबर उसके पास ही सोई हुई थी उसे लगता है कि रात में इनकी बीच में कुछ हुआ इस बात से वो बहुत जादा डिस्टर्ब हो गया एमबर उसे समालने की कोशिश करती है पर उसे दूर जटक देता है एमबर इस बात पर गुसा हो गया और कहती है मुझे तुमारे और कैली के बारे में सब कुछ पता है तुम कभी भी उसे पान ही पाओगे जिस तरीके से मिस्टी का घर में अब्यूस हुआ करता था उसी तरीके से बचपन में एमबर का भी उसके फादर अब्यूस करते थे इस बात के बारे में हरली को थोड़ा थोड़ा पता था पर आज ये बात confirm हो गई थी वो अपने therapist के पास जा कर सब कुछ उसे बता देता है और वो बहुत रोया therapist ने उसे समझा किन चीजों में तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है तुम दोनों बहुत ही छोटे थे किस तरीके से इस incident को तुमें deal करना चाहिए इसके बारे में तुम्हें कुछ भी idea नहीं था Amber जो भी करती है इस सारी situation को deal करने का उसका way है उसे help की जरूरत है हरली जब घर पर आया तुम Mr. उसे बात करती है कहती कि मैंने तुम्हें और Amber को सुना उसने बताया कि Amber और में जाता अलग नहीं है गर में दोनों की situation सेम थी हरली उसे कहता है कि तुमने जो भी क्या इसके बारे में मुझे पता है Mr. ने कहा कि तुम्हें बहुत पहले ही फादर को मार दिना चाहिए था हम दोनों को इन सब चीजों से गुजरना नहीं पड़ता ये बात सुनकर हरली को बहुत बुरा लगता है आज वो कैली से मिलने वाला था तो जगा पर पहुँच गया वहावर डारी लिए उसे कैली की dead body मिलती है उसने आसपास देखा तो एमबर के पास उसकी राइफल थी एमबर कहती कि मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मुझे करना क्या चाहिए अगर तुम कैली के साथ होते तो मेरा ख्याल कौन रखता हरली कैली के पास ही बहुत रोया वो फिर खुद पुली सेशन में जाकर सरिंडर कर देता है उसने कहा कि मैंने ही कैली का murder किया है सारी situation पुलीस को बता दी पुलीस officer कहते है कि अगर तुमने कैली को मारा होता तुम दूर से भी उसे मार सकते थे तुमने crime scene के पास उल्टी की इसका मतलब है तुमें कर ही नहीं सकते थे तुम खुद चलकर हमारे पास आए ये कैसे possible है मुझे लगता है कि murder किसी और नहीं किया है हारली एमबर को बचाना चाता था वो आगे चलकर अच्छी लैप जी सकती है पर हारली अपनी खुद की life को अच्छा नहीं मानता तो इस वज़े से सारा blame अपने आप पर ले लेता है पुलीस को उसने बताया कि मुझे multiple personality disorder है इसी वज़े से इस सब मेंने किया है और वो खुदी statement दे रहा है तो पुलीस कुछ भी कर नहीं पाते उस पर सारा blame आ गया उसे जेल में डाल दिया जाता है तेरवीस को जब इस सब बात पता चली तो उसे वो मिलने के लिए आई उसे बहुत बुरा लगा उसे समझाने की कुशिश करती है तो अपनी life को इस तरीके से बरबाद नहीं कर सकते है हारली को लग रहा था कि अब तक उसने जो भी किया इस सब कुछ बहुत गलत किया है घर की सारी सिजुशन उसे पता ही नहीं थी उसे कुछ ना कुछ तो करना चाहिए था इस blame की वज़े से उस खुद को सजा देना चाहता था तो इस वज़े से कुछ भी नहीं बोलता जेल में उसे अपनी छोटी सिस्टर जोडी के लेटर्स मिलते रहते है हारली के जेल में जाने के पाथ सब सिस्टर उनके अंकल की हा रहने के लिए चली गए वहाँ पर हो सेफ थी और एक अच्छा फ्यूचर पास सकती थी हारली अपनी फैमिली के लिए यही जाता था तो जेल में रह जाता है इसे के साथ ये मूवी एंड हो जाती है क्राइम जो करता है उसे सजा तो होनी चाहिए पर जो क्राइम देखकर नजर अंदाज कर देता है वो भी दोशी है हमारे साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है तो हमें उसके खिलाफ आवाज उठाने चाहिए ये मूवी हमें बात बता कर जाती है